हेलो स्टूडेंट्स आज हम एक बहुत ही स्पेशल वर्ड पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम वर्ड है डबलीव ए आर इ वर्ड वर्ड शब्ड का इस्तमाल पास्टेंस के सेंटेंस बनाने के लिए किया जाता है बढ़ आज हम वर्ड का एक स्पेशल यूज जानेंगे वर्ड का इस्तमाल हम इमाजिनेटिव सेंटेंस यानि की कल्पनात्मग वाक्यों को बनाने में इस्तिमाल किया जाता है कैसे सबसे पहले हम structure जानेंगे हमारा structure है if plus subject plus word plus other words if plus subject plus word plus other words if की meaning होती है हिंदी में यदी और second हिंदी मीनिंग होती है काश यदी मैं कहूं काश में चड़िया होता तो इस तरह के sentences बनाने के लिए हम word word का use करते हैं यानि कि हम was की जगे word word का use करके हम imaginative sentences यानि कलपनात मगवाक के को बनाने का अभ्यास करते हैं यानि कि अगर हमें कलपनात मगवाक के बनाने हैं यह हम were, w-e-r-e, were word का use करते हैं, any doubt, अब हम कुछ examples देखते हैं, काश, वह मेरा भाई होता है, if he were my brother, if he were my brother, इस तरह के sentences में हम last में, full stop न लगा के, note of exclamation mark लगाते हैं, यहनी की, विसमे आदी बोदग, चिन्दर का इस्तिमाल किया जाता है, काश, वे मेरे माता-पिता होते, if they were my parents, example number three, काश में चड़िया होता, if I were a bird, काश में इस देश का प्रदान मंत्री होता, if I were the PM of this country, काश या यदि, इन दोनों में से किसी भी एक शब्द का इस्तिमाल करके, हम इस तरह के imaginative sentences का इस्तिमाल कर सकते हैं, आप बहुत सारे imaginative sentences का प्रयोग या वाक्य, इस structure से आप बहुत ही सरल रूप से बना सकते हैं, यदि मैं तुम्हारी जगह होता, इफ आई वर यू, इफ आई वर यू, यदि मैं तुम्हारी जगह होता, यदि मैं तुम्हारी जगह होता, दोनों की English होती है, इफ आई वर यू, काश तुम्हें एक पशू होते, इफ यू, वर अन एनिमल, काश तुम्हें एक पशू होते, यदि वर किसान होता, काश वर किसान होता, इफ यू, वर अफार्मर, काश वर रानी होती, इफ शी, वर अक्वीन, काश में एक लड़की होता, इफ आई वर अगर्ल, काश तुम्हें एक पख्शी होते, इफ यू, वर अबर्ड, इसी सेंटेंस स्ट्रक्चर में हम थोड़ा और सुधार कर सकते हैं, या इसी सेंटेंस स्ट्रक्चर को हम थोड़ा और बढ़ा सकते हैं, कैसे, वो हम सीखते हैं, conditional sentences हमारा जो पिछला structure था वो imaginative sentences के लिए था वर का इस्तिमाल करते हुए हम शर्त सूचक वाक्य यानि कि conditional sentences भी बनाते हैं उसका structure इस प्रकार है if plus subject plus word plus other words इसी structure को हम आगे बढ़ाते हैं subject plus would plus word first form were first form और उसके आगे हम object लिखते हैं plus object यानि कि subject plus would plus first form plus object रइट अगर हम अपना sentence if I were you से स्टार्ट करते हैं यानि कि इसकी हिंदी होती है यदी मैं तुम्हारी जगह होता इसकी हिंदी होती है if I were you यदी मैं तुम होता यदी मैं तुम्हारी जगह होता करेंग यदी मैं तुम्हारी जगह होता मैं उसकी सहता करता इस तरह के sentences को हम word से बनाते हैं लेकिन अब ये जो sentences होते हैं ये imaginative sentences नहोकर conditional sentences कहलाते हैं right these sentences are called conditional sentences now these sentences are not imaginative sentences means इसमें condition है यदी मैं तुम होता या यदी मैं तुम्हारी जगह होता तो मैं उसकी सहता करता right जदकाश मैं तुम्हारी जगह होता if I were you मैं उसको दंडित करता I would punish him I would punish him यदी मैं तुम होता और यदी मैं तुम्हारी जगह होता तो मैं ऐसा नहीं कहता यदी मैं तुम्हारी जगह होता तो मैं इस तरह से नहीं बोलता या मैं इस तरह से नहीं कहता इस तरह के जब हमें वाक्य बनाने होते हैं वर शब्द से यानि कंडिशनल वाक्य है तो हम वर का वर इस्तमाल एक बार और करते हैं यदी मैं तुम्हारी जगह होता इफ आई वर यू तो मैं उसका प्रपोजल यानि मैं उसका प्रस्ताव सुईकार कर लेता I would accept his proposal मैं उसका प्रपोजल सुईकार कर लेता है यदी मैं तुम्हारी जगह होता तो मैं जीत जाता If I were you If I were you I would Definitely मैं निश्चित रूफ से जीत जाता I would definitely I would definitely win I would definitely win इस तरह के वाक्यों को हम वर शब्द से बहुत ही आसानी से Students English Language में हर वर्ड का एक special use होता है आज हमने सीखा कि हम वर शब्द से यानि कि वर एक helping verb से किस किस तरह के वाक्य बना सकते हैं नॉर्मली अगर हम देखें तो वर वर्ड का यूज पास्टेंस के लिए किया जाता है लेकिन आज हमने सीखा कि वर शब्द से हम Imaginative Sentences और Conditional Sentences कैसे बनाते हैं आज के लिए इतना है Thank you My dear students Thank you